आज हम एक बहुत ही कॉमन टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में बहुत लोग कुछ नहीं बताते हैं कि Eye Drops अगर खुद डाला जाए तो कैसे डालते हैं। नमस्कार, मेरा नाम Dr. Shreya Nayak है और मैं एक रेटिना स्पेशलिस्ट हूँ एक्यूरा विजन क्लिनिक्स मेरठ रूप नेत्रालय में। कई लोग जैसे पोस्ट ऑप पेशेंट्स होते हैं उनके में बहुत बार रिलेटिव्स Eye Drops डाल देते हैं तो उन्हें कोई इतनी परेशानी नहीं होती, बट बहुत लोगों को अपने आप या फिर फ्रीक्वेंटली ड्रॉप्स डालने की ज़रूरत पड़ती है। तो आज हम इसीलिए उन्हीं के लिए वीडियो बना रहे हैं कि अपने आप कैसे Eye Drops और आई जेल्स को डाला जाए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Eye Drops को कैसे इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि आई ड्रॉप जो है उसकी एक्सपायरी क्या है। That is the first thing that you should check. तो एक्सपायरी का डेट यहाँ पे साइड में बॉटल में लिखी होती है, तो एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि जो बॉटल आपने खरीदा है वो विद इन एक्सपायरी डेट है या नहीं। अगर ये एक्सपायरी डेट के बाहर है तो इसके जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स है वो और एक्टिव नहीं है, तो आप बस प्रिजर्वेटिव्स डाल रहे हो अपनी आँख के अंदर, तो you are causing more harm than good. तो फर्स्ट थिंग हमने एक्सपायरी चेक कर ली। नेक्स्ट थिंग चेक करना है कि बॉटल सील्ड है कि नहीं। हाँ, मोस्टली बॉटल सील्ड ही मिलेंगी आपको, बट you never know, तो एक बार सील चेक कर लेना है। सील को तोड़कर नेक्स्ट जो स्टेप आपको देखना है वो है इसका जो नोजल है, नोजल क्लियर है कि नहीं। मोस्ट Eye Drops के नोजल ये ट्रांसलूसेंट होते हैं, मतलब ना टू ट्रांसपेरेंट ना टू ओपेक, तो कहीं बीच में होते हैं। कहीं इसमें कोई गंदगी, येलोइशनेस या कुछ अगर ऐसा हो तो मतलब ये पुराना आई ड्रॉप है, इसको फेंक दिया जाए। अब हम बात करेंगे कि इसको डालना कैसे है। तो सबसे पहले आपने इसका ढक्कन उतारा और ढक्कन को रखने के लिए आप अपने काउंटर टॉप या फिर अपने बेड के साइड पर प्लीज़ एक साफ टिश्यू रखिए और उसके ऊपर जाकर इसको रखिएगा। आजकल जो आई फ्लू फैल रहा है वो देखा गया है कि Eye Drops डालते हुए भी आई फ्लू कम नहीं हो रहा। वाई? बिकॉज जो आप कैप डाल रहे हो, कभी अगर रैंडम जगह पर जहाँ पे गंदगी है वहाँ पे डालो और फिर इसको क्लोज करो तो उसके जर्म्स इस पे ज़रूर ट्रांसफ़र हो रहे हैं। सो बी केयरफुल, आप अपना कैप कोई टिश्यू या फिर साफ क्लॉथ के ऊपर ही डालिए। नेक्स्ट, जो भी आपका आई ड्रॉप है उसको जो भी आई में आपको डालना है वो डिसाइड करना है जो भी आपके डॉक्टर्स ने प्रिस्क्राइब किया है। सपोज मुझे अपनी लेफ्ट आई में आई ड्रॉप डालनी है, तो सबसे पहले हम अपना हैंड्स वॉश करेंगे, जैसे नॉर्मली हैंड वॉश techniques आपको बताई जाती हैं वैसे हैंड वॉश करिएगा। नेक्स्ट, ड्रॉप को पहले अपने हाथ को ऐसे करके पुल डाउन कर लीजिएगा ताकि ये लोअर लिड एक पॉकेट सा बना ले, ठीक है। इसको आई लिड पॉकेट बोलते हैं, जो कि आपको लोअर लिड पुल करके पाया जाता है। उसके बाद बहुत बार हम क्या करते हैं, ऐसे करके डालने की कोशिश करते हैं, that is not the right way. आपको अपना हेड टिल्ट बैक करना है। मैं नहीं बोल रही पूरा 180 डिग्री करिए, बट जितना हो सके उतना करिएगा। तो जैसे ये नीचे किया हमने, दूसरे हाथ को इस हाथ पे सपोर्ट किया, नहीं तो बहुत बार ऐसा होता है कि इंसान अगर ऐसे ऐसे करके टारगेट करना चाहे तो बहुत बार माथे या फिर चीक्स पे आई ड्रॉप गिर जाती हैं। तो बहुत पास नहीं लेना है, नोजल को आई से छूना नहीं है। तो ऐसे करके टिल्ट किया, ये हाथ इस पे रेस्ट किया और ये आंख के अंदर। तो ये बहुत ही आसान तरीका है, थ्री स्टेप्स है, pull down, tilt, rest and drop, ठीक है। तो फोर, फोर स्टेप्स है बेसिकली। तो ये है Eye Drops कैसे इस्तेमाल करते हैं उसकी टेक्निक। अब आपको हमेशा जो ध्यान रखना है कि Eye Drops स्टोर कैसे करते हैं। जब भी आप कोई नया आई ड्रॉप खोलेंगे उसके साइड में हमेशा लिखा होता है कि store up below four degrees, at cool places, without sunlight, ये सारी इंस्ट्रक्शंस जो भी ड्रॉप्स है उसके अकॉर्डिंग लिखी होती हैं। तो जो भी लिखा हुआ है उसको ज़रूर फॉलो करिएगा, नहीं तो जो इसके एक्टिव केमिकल्स होते हैं वो बहुत बार इनएक्टिव हो जाते हैं, तो आप फालतू में बस ड्रॉप डाल रहे हो बट उसका इफेक्ट होता नहीं है। अब नेक्स्ट, आजकल मार्केट में काफ़ी UNIMS आने लगे हैं, स्पेशली सीक्वा ड्रॉप्स और बहुत सारे ऐसे ड्रॉप्स हैं जिसके UNIMS आने लगे। UNIMS मतलब ये वन डे का एक पैक होता है ताकि मिनिमल चांस ऑफ इन्फेक्शन हो। जैसे मैंने आपको बताया था कि ड्रॉप में अगर आपने गलती से नोजल को छू लिया, कैप को यहाँ वहाँ रख दिया, आप अगले दिन फिर से यही ड्रॉप डालोगे, यही नोजल और यही कैप यूज करोगे, तो इन्फेक्शन के चांसेस हाई होते हैं। तो उसको मिनिमल रखने के लिए आजकल UNIMS आने लगे हैं, जिसमें एक यूनिम एक दिन में इस्तेमाल होता है and then you throw it away. Next day आप दूसरा यूनिम यूज करेंगे। तो ये एक ब्रांड का ड्रॉप है कॉल्ड सीक्वा। तो ऐसे आते हैं इसके UNIMS, जिसको हम एक को ब्रेक करके एक इस्तेमाल करते हैं। इसका एक बहुत अच्छा टेक्निक होता है, आपको बस इसको होल्ड करना है, ट्विस्ट करना है और खोलना है, ठीक है। And then again keep the cap at a careful place, then again pull back your head, ये किया, रेस्ट किया और ड्रॉप डाल दिया, ठीक है। तो again one more thing that I would like to say कि जब भी आप ड्रॉप्स आंख के अंदर डाल रहे हो, बहुत बार ये ड्रॉप्स बॉडी में अब्जॉर्ब हो जाती हैं। बॉडी में अब्जॉर्ब हो जाने का के वजह से बहुत बार कुछ साइड इफेक्ट्स भी देखे जाते हैं। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए ड्रॉप जैसे ही डालते हैं, बहुत विगरसली ऐसे मीचिएगा मत, ब्लिंक मत करिएगा, आराम से नॉर्मली जैसे ब्लिंक करते हैं वैसे। एंड यहाँ पे जो बम्प है, एक बोनी एरिया है, उसको दबा दीजिएगा ताकि सिस्टमिक अब्जॉर्प्शन, शरीर में अब्जॉर्प्शन भी उस ड्रॉप का कम हो और आंख में कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा बना रहे। तो जैसे ही आपने ड्रॉप डाला, इसको यहाँ पे क्लोज कर दीजिए।
अब इस यूनिम को आप पूरे दिन इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसको क्लोज कैसे करते हैं? ये यूनिम लिया, इसका ये कैप है और इसको इस पे पुश करके बंद कर दिया, तो ये सील ऑफ हो गया। तो this is safe for a day's use and then you can store it it wherever it has asked to. Next है जेल को कैसे इस्तेमाल करते हैं। जेल्स बहुत बार सिवियर ड्राई आई पेशेंट्स में दिया जाता है, कभी कभार एमजीडी या फिर जिनको मेबोमियन ग्लैंड डिसफंक्शन है उनमें दिया जाता है, ब्लेफराइटिस पेशेंट्स, बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जिनमें हम जेल प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आपको ऐसे कोई जेल प्रिस्क्राइब करी गई है तो आज मैं बताती हूँ कि उसको कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले अगेन आपने इसका जेल का एक्सपायरी डेट देखा, नोजल देखा, सब कुछ क्लियर है, कैप को एक सेफ सरफेस पे रखा एंड then थोड़ा सा निकाल कर चेक कर लीजिए कि आपको कितना प्रेशर लगाना है। Then again the same technique, but इस बार आपको देखना है कि कितना जेल जाना चाहिए आंख के अंदर। तो आप मान लीजिए कि चावल के दाने जितना, उतना ही पेस्टी सा चावल के दाने जितना अमाउंट आपके आंख के अंदर जाना चाहिए। अगर कुछ स्पेसिफिक प्रिस्क्रिप्शन होगी तो आपको डॉक्टर आपको बता देंगे। तो again same thing, pull down, lid support और इसको एक्सप्रेस करते करते आंख के अंदर जेल डालना है। अगेन बी केयरफुल कि ये आपकी आंख को छूनी नहीं चाहिए, ये nozzle should be away from the eye. थोड़ा टाइम लगेगा जेल बिकॉज वो विस्कस सब्सटेंस है, पेस्टी सब्सटेंस है, तो एकदम से गिरता नहीं है, बट अगर आप उसको थोड़ा अमाउंट ऑलरेडी प्रेस करके लेकर जाओ आंख के ऊपर तो वो एक फर्म सा ड्रॉप बना देता है। मोस्ट विस्कस जेल्स यूज करने के बाद आपको थोड़ी देर थोड़ी ब्लरिंग, ब्लर्ड आउट इमेज दिखेगी, तो उससे डरिएगा मत। वो एक बहुत ही थिक सब्सटेंस होता है जो कि बार बार ब्लिंक करने के बाद ही पूरे सरफेस पे इवनली फैलता है। तो जेल्स के बाद थोड़ा बहुत धुंधला दिखना नॉर्मल होता है, so don't worry about it. अगर आपको ब्लरिंग परसिस्टेंट रहे after maybe fifteen minutes of putting your gel, तो अपने डॉक्टर को ज़रूर कॉन्टैक्ट करिएगा। अब कुछ और टिप्स जो मैं देना चाहती हूँ, स्पेशली उन लोगों में जिनमें फ्रीक्वेंट ड्रॉप्स या फिर बहुत सारे ड्रॉप्स, एक से ज़्यादा ड्रॉप्स प्रिस्क्राइब करी गई हैं, उनमें दो ड्रॉप्स के बीच में पाँच मिनट का गैप होना चाहिए मिनिमम। अगर पाँच मिनट का गैप नहीं हुआ तो जो सेकेंड ड्रॉप आप डाल रहे हो वो फर्स्ट ड्रॉप के एक्टिव इंग्रेडिएंट्स को फ्लश आउट कर देता है, मतलब उसको वो बह जाएंगे बाहर। सेकेंड थिंग, जैसे मैंने आपको बताया था सिस्टमिक अब्जॉर्प्शन के लिए आपको यहाँ पे प्रेस करना है। This holds true for all drops. अगर आप प्रेस करके डालेंगे तो जो ड्रॉप्स की इफेक्टिवनेस है, आंख के अंदर पेनिट्रेबिलिटी है, वो सब बढ़ जाती है। तो ये प्रेस करना ना भूले while putting your eye drops. And third thing, After opening a bottle of eye drop एक महीने से ज़्यादा उसको ना यूज़ करें, क्योंकि after one month one month we don't know कि उसमें प्रिजर्वेटिव्स एक्टिव हैं कि नहीं, उसके जो कोई जर्म इन्फेक्टेड तो नहीं है। So we say that one month से ज़्यादा कोई भी खुला ड्रॉप अगर पड़ा हुआ है तो उसको वापस मत इस्तेमाल करिए। That is it for today. आज हमने बात किया कि ड्रॉप्स कैसे डालते हैं, UNIMS कैसे यूज़ करते हैं और जेल्स कैसे यूज़ करते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। Thank you.